नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. So दोस्तों, मैं दो तीन दिन से वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था, मैं आउट ऑफ टाउन था। मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पे मैसेज कर दिया था, उसके बारे में इन्फॉर्म कर दिया था, but I am back now और अब डेली वीडियोस अपलोड होंगी इससे रिलेटेड। और अब इस हफ्ते हम जो स्टार्ट करने वाले हैं, मैं एक हफ्ते में दो वीडियोस लेकर आऊँगा लर्निंग के ऊपर। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो मुझे खुद आती हैं, बट ऐसा होता होगा कि जब हमें कुछ चीज़ें आती हैं बट वो पढ़ा नहीं सकते उस चीज़ को, तो थोड़ी बहुत चीज़ें ऐसी हैं तो मैंने उसकी खुद की प्लेलिस्ट बना ली है जो अलग अलग यूट्यूबर्स हैं वो बहुत अच्छे से समझा सकते हैं, सिखा सकते हैं। तो वो वीडियोस और वो प्लेलिस्ट भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा कि वहाँ से आप थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन ले लीजिए और जो मुझे सिखाना है वो मैं आप लोगों को इसके थ्रू सिखा दूंगा। सो आपका कहीं पर भी टाइम वेस्ट नहीं होगा, कहीं पर आप लोगों को जाके सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो हम एक कम्युनिटी है, अगर हम लोग साथ में मिलकर काम करेंगे तो डेफिनेटली आप लोगों को बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। तो अब इस हफ्ते दो वीडियोस आएंगे और अगले हफ्ते दो आएंगे, ऐसे कंटिन्यू चलते रहेगा। और जो डेली डेली मार्केट की जो वीडियोस होती है वो रेगुलरली अपलोड होंगी अराउंड नाइन ट्वेंटी। सो हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, जो एक शार्प फॉल आज हम लोगों ने मार्केट के अंदर देखने को मिली है, तो आप देख सकते हैं कि चाइना और इंडिया के बीच में जो तनाव चल रहा है, जो टेंशन चल रही है, उसकी वजह से हमने एक फॉल देखा। वो तो एक पर्टिकुलर रीजन था। दूसरा प्रॉफिट बुकिंग, आप देख सकते हैं कि मार्केट बहुत तेजी से ऊपर बढ़ गई थी और हम लोगों ने एक प्रॉफिट बुकिंग देखी। और एक डर था कि जी डी पी किस तरीके से आ सकती है, जो कि फिस्कल ईयर इक्कीस का जो जी डी पी आना था क्वार्टर वन का, वो भी बहुत ज़्यादा बैड आया है। मतलब मैं कह सकता हूँ कि वर्स्ट आया है। हम लोग एक्सपेक्ट करके चल रहे थे कि माइनस एटीन परसेंट का जी डी पी रह सकता है, बट वो ट्वेंटी फोर परसेंट के आसपास जाके आया है। तो हमारे एजम्पशन से भी ज़्यादा उसका जी डी पी माइनस growth में गया है। बस एग्रीकल्चर था जिसने थोड़ा बहुत संभाल लिया, उसके अलावा जितने भी सेगमेंट्स थे वो सारे के सारे बहुत ज़्यादा डाउनफॉल में गए हैं। तो हम लोग एक मार्केट पे दोबारा गिरावट देख सकते हैं, या फिर हो सकता है कि जितनी भी ये बैड न्यूज़ थी उसको आज की मार्केट में अब्जॉर्व कर लिया गया। तो क्या है वो निफ्टी बैंक निफ्टी के जब हम चार्ट्स पे जाएंगे तो वो हमारा सारा डाउट क्लियर कर देगा। तो पहले मैं आप लोगों को STOCKS एक्सप्लेन कर देता हूँ, उसके बाद हम लोग सीधा निफ्टी बैंक निफ्टी के चार्ट पे चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने TCS का चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। या ब्लू कलर की लाइन जो देख रहे हैं, इस ब्लू कलर की लाइन का आपको इंडिकेशन पता चल गया होगा कि यहाँ पर जो टॉप्स हैं वो मिल रहे हैं। अब देख सकते हैं कि एक हायर रेजिस्टेंस लेवल है इस लेवल पे, और इस लेवल पे हम लोग देख रहे हैं कि कहीं पर भी ये टॉप्स क्रॉस नहीं हो रहे थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक साल का इसका हाई है, बट इवेंचुअली हमने देखा कि एक रेड कैंडल के साथ एक क्रॉस हुआ था, बट क्रॉस होने के बाद उसके ऊपर कोई भी एक रेड ग्रीन कलर की कैंडल नहीं बनी है। तो जो मैंने आप लोगों को बताया था कि कंफर्मेशन चाहिए होता है एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस के बाद एक ग्रीन कलर की कैंडल क्लोज हो, उसके बाद एक ग्रीन कलर की कैंडल उसके ऊपर क्लोज होनी चाहिए, यानी कि उसका मतलब होता है कि अब वो उस लेवल के ऊपर सस्टेन कर सकता है। बट एक ग्रीन लाइन और बनाई बट उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पाई। अब ये क्या कर रहा है, अभी देखिए लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इवेंचुअली इतनी जल्दी तो ब्रेक होगा नहीं, बट अब ब्रेक हो सकता है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि किस लेवल से ब्रेक हो सकता है।
आप देख सकते हैं एक तरीके का पीनन पैटर्न ये ड्रॉ करा हुआ है। आप देख सकते हैं इस तरीके से एक अप मूव आई, उसके बाद एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल रेंज के अंदर जा चुका है। इवेंचुअली आज हमने देखा था एक शार्प फॉल के बाद भी ये स्टॉक रिकवर रहा और बिल्कुल भी अपने प्रीवियस क्लो जो लो था, प्रीवियस क्लोजिंग थी, उसके नीचे भी नहीं गया और ऊपर जाके इसने क्लोज करा है। सो एक स्ट्रॉन्ग बाय लेवल बनता है, आप इसे बाय बना सकते हैं। बट अगर ये ट्वेंटी थ्री टेन के ऊपर कभी भी ग्रीन कैंडल पे क्लोज कर जाता है तो मैं ट्वेंटी फाइव हंड्रेड तक के लेवल्स भी एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, तो इसको भी हम लोग होल्ड कर सकते हैं, बट ट्वेंटी थ्री हंड्रेड ten के ऊपर ही। तो नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्टॉक हमारा आता है टाटा पावर। या टाटा पावर मैंने आ, कर दिया है यहाँ पर। जिस तरीके से आप लोग देख सकते हैं कि टाटा पावर पे एक डबल टॉप टाइप पैटर्न बना हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये फर्स्ट टॉप था एंड ये सेकंड टॉप था। सो, उसके बाद आपने देखा था एक स्ट्रॉन्ग अप मूव आई, एक डाउनफॉल आया, एक स्ट्रॉन्ग अप मूव आई, एक डबल टॉप टाइप पैटर्न बनाया, उसके बाद दोबारा नीचे चला गया। और मैंने आप लोगों को कहा था कि एक इसके ऊपर डबल टॉप डबल बॉटम या डब्ल्यू पैटर्न के ऊपर एक वीडियो मैं अपलोड करूंगा, तो वो दो दिन के अंदर अपलोड हो जाएगी। इसी वीक के अंदर वो आपको वीडियो मिलेगी और उसी से हम अपनी लर्निंग स्टार्ट करेंगे क्योंकि वो बेसिक है बिल्कुल। और आप देख सकते हैं कि ये डबल टॉप जिस तरीके से बन रखा है, मैंने आप लोगों को बताया था या तो इसके नीचे शॉर्ट करें, यहाँ पर सेल होगा और हमारा टारगेट ये लेवल होगा, या फिर आप अगर रिस्की बायर्स हैं और अगर आप ज़्यादा प्रॉफिट एक्सपेक्टेशन रखते हैं तो ये लाइन ट्रेंड लाइन ड्रॉ करिए और जैसी ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है अब अगले दिन उसको शॉर्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पर मैंने जब ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी ये ब्रेक हुआ, यहाँ पर हम लोग शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट कर सकते थे, कोई बात नहीं, हम नहीं कर पाए, बट नीचे आ चुका है, इसका लेवल भी ब्रेक कर चुका है, तो हम लोग इसको शॉर्ट बना सकते हैं। ये लेवल है एक स्ट्रॉन्ग जो एक सपोर्ट का काम कर सकता है। तो यहाँ तक के हम आपको टारगेट्स बता सकते हैं, कब आपको एंट्री लेनी है, क्या टारगेट क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए। हम आप लोगों को फर्स्ट इन्वेस्टमेंट जो हमारे Telegram Channel है उस पर अपडेट मार देंगे सुबह साढ़े आठ बजे के आसपास। तो अगर आप उस पर ज्वाइन होना चाहते हैं सारी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए तो आप लोग मेरे डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक है टेलीग्राम का, आप जाके क्लिक करके उसे ज्वाइन कर सकते हैं, या कमेंट सेक्शन पे भी मैं नीचे डाल दूंगा। थर्ड स्टॉक आता है रिलायंस इंडस्ट्री। Uh, मैं रिलायंस इंडस्ट्री बाय करने के लिए सोच रहा था, बट जिस तरीके से इसने एक डाउनफॉल करा तो वहाँ से फिर मैं ने अपना जो मन था वो हटा ही लिया। तो अब आप देख सकते हैं कि ये किस तरीके से काम कर रहा है। ये एक ऊपर मैंने एक सप्लाई जोन बना रखा है। ये सप्लाई जोन में आप देख सकते हैं कि मल्टीपल यहाँ पर आया, नीचे आ गया, मल्टीपल बार इधर आया। एक हम देख सकते थे कि एक राउंडिंग बॉटम टाइप एक सिनेरियो बना रहा था, बट उसे भी कंप्लीट नहीं कर पाया और एक शार्प फॉल हमें आते हुए देखने को मिली। अगर आप इसको आज अपने इंट्राडे में अच्छे से ऑब्जर्व करा होगा तो ये क्या कर रहा था कि मार्केट फॉल कर रही थी बट ये ऊपर जा रहा था, बट जब मार्केट ने एक हल्का सा शार्प फॉल इनिशिएट करना स्टार्ट करा ये बहुत तेजी से नीचे आया और तब ये अराउंड था, जब मैंने इसको देखा था ये ट्वेंटी वन एटीन के आसपास था और उसके बाद आप देख सकते हो क्लोजिंग कहाँ पर हुई है। सो एक शार्प फॉल हमें देखने को मिली है। ये एक स्ट्रॉन्ग टाइम होता है कि मतलब इसे आप सेल कर सकते हैं क्योंकि यहाँ से बायर्स एग्जिट करें हैं। आप देख सकते हैं ये एक मल्टीपल रेजिस्टेंस है, ये एक सपोर्ट है, ये सपोर्ट जैसी ब्रेक होगा एक शार्प फॉल नीचे की तरफ आ सकती है, यहाँ पर एक इसका सपोर्ट नेक्स्ट बनता है, ठीक है। तो इसको भी हम लोग कल शॉर्टिंग के लिए लेकर चल सकते हैं। अब आता है टीवी एटीन।
टीवी एटीन ब्रॉडकास्ट भी शॉर्ट करने की ही सलाह है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। या अब इस तरीके से देख सकते हैं कि एक sharp fall I, double top type scenario था, उसके बाद हमने जब नीचे आया पूरे टाइम इस रेंज के अंदर काम करते रहा। ये डिमांड जोन था, ठीक है, यहाँ पर डिमांड आती थी, बट हमने देखा इतने टाइम तक ये स्टॉक इसी पे हॉल्ट करा, उसके बाद इवेंचुअली ब्रेक कर गया। तो ब्रेक करने के बाद अब जो इसके फ्री टारगेट्स मुझे लगते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक छोटा सा टारगेट हो सकता है, और अगर ये इवेंचुअली ब्रेक हो जाता है तो बस नेक्स्ट टारगेट यहाँ बनता है जो कि अराउंड ट्वेंटी सिक्स के आसपास है। तो अगर आप लोगों ने इस पर पोजीशन ले रखी है तो मैं आपको कहूँगा कि एग्जिट करिए या फिर इन दो लेवल्स पर अपनी बाय पोजीशन को इनिशिएट करना स्टार्ट करिएगा, ठीक है। तो कल भी इंट्राडे के लिए शॉर्ट है। तो नेक्स्ट और लास्ट स्टॉक आता है जो हम लोग कल ट्रेड लेकर चल सकते हैं, वो है R E C limited. R E C limited पे क्या है, देखिए जो भी मैंने अभी तक आप लोगों को STOCKS बताया वो ज़्यादातर डबल बॉटम, डबल टॉप या पीनट पैटर्न से रिलेटेड बताया। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं स्टॉक ऊपर गया, डबल टॉप टाइप सिनेरियो है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक शार्प फॉल आई है, हल्के हल्के नीचे आ रहा था, ये देख रहे हैं एक शार्प फॉल आई है, और ये जो इसके प्रीवियस सपोर्ट्स थे इसको भी इवेंचुअली इसने ब्रेक कर दिया, ब्रेक करके नीचे आ चुका है। तो अब इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट बनता है वो अराउंड इस लेवल के आसपास बनता है, देख पा रहे हैं इस लेवल के आसपास। सो क्लियरली एक शॉर्ट हो सकता है, कल हमें ये तीन चार पांच रुपए दे सकता है, तो उसको भी हम लोग शॉर्ट करके चल सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन बनाता हूँ तो हम आपको दिखा देता हूँ। देखिए आर ई सी लिमिटेड एक अच्छी कंपनी है, बट अगर आप सोच रहे हो कि डबल टॉप पैटर्न अगर डेली चार्ट में बनता है इतना बड़ा, और अगर आप उसे शॉर्ट करने के बारे में सोचते हो और अगर उसके बॉटम्स के लेवल नीचे है तो ज़्यादातर हम उस पर अप्लाई नहीं करते। अगर डबल बॉटम बनता तो हम लोग अप्लाई कर सकते थे, ठीक है। इस बात को थोड़ा बहुत समझना होता है। अब आप देख सकते हैं ये लेवल है, जब मैंने इसको और इस पॉइंट को टेस्ट करा, अगर ये लेवल कल ब्रेक होता है तो हम लोग एक शॉर्ट बना सकते हैं और फिर निन्यानवे अट्ठानवे तक ये प्रॉबेबली आ सकता है और यहाँ से फिर रिवर्स कर सकता है, ठीक है। तो हमें वेट करना है, जब ये लेवल ब्रेक होगा हम शॉर्ट बनाएंगे और ये हमारे टारगेट्स होंगे, ठीक है। बहुत ईजी एक्सप्लेनेशन से आप लोगों को एक्सप्लेन करा गया है। अगर आप लोगों को अच्छी लग रही है हमारी एक्सप्लेनेशन तो प्लीज कमेंट सेक्शन में हम लोगों को मोटिवेट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। We are about to cross fifty thousand subscribers and fifty thousand family members, so please motivate me and just click the subscribe button. अब आते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी पे, तो वो भी एक स्ट्रॉन्ग अपने सपोर्ट लेवल पे ही थोड़े बहुत खड़े हुए हैं, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं, जब मैंने एक बॉटम से एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा तो आप यहाँ देख सकते हैं इस ट्रेंड लाइन का तो ब्रेकडाउन दे चुका है ये लेवल पे, ये वाली लाइन है जिसका ब्रेकडाउन दे चुका है। बट अगर मैं शॉर्ट टर्म ट्रेंड लाइन के ऊपर फोकस करूँ, मैं इस लाइन को हटा देता हूँ, तो हमारी शॉर्ट टर्म ट्रेंड लाइन आ रही है ये लेवल पे, तो ये बता रही है कि यहाँ पर अभी भी एक सपोर्ट है, ठीक है, अभी भी एक सपोर्ट है। दूसरी बात, एक इंपॉर्टेंट बात और क्या है, बहुत पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि जब ये इलेवन थाउजेंड थ्री एट्टी को क्रॉस करेगा निफ्टी तो इलेवन थाउजेंड फाइव थर्टी तक जा सकता है, ठीक है। जब मैंने आपको ये लेवल बताया था तो ये लेवल इंपॉर्टेंट होगा। अब closing around eleven thousand three eighty seven के आसपास हुई है, तो अगर कल ये लेवल ब्रेक होता है eleven thousand three eighty, eleven thousand three seventy का लेवल, तब भी हम लोग एक फॉल देख सकते हैं, या फिर हो सकता है कि वो नीचे जाए इलेवन थाउजेंड थ्री एट्टी के, बट क्लोजिंग कर जाए इलेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर। तो दो असम्पशन हम लोगों को कल लेकर चलना है, यही हमारी मूवमेंट को, डायरेक्शन को बताएगा, ठीक है। हर पॉइंट को समझेगा, हर दिन trading डे नहीं होता। अब क्या हमें मान के चलना है कि हो सकता है कि कल ये नीचे जा रहा हूँ नीचे जा रहा हूँ, बट आखिरी में रिकवर कर जाए और कैंडल इस तरीके से बन जाए, मतलब ऊपर जाके क्लोज कर जाए, तो इसका मतलब अलग होगा। बट अगर ये नीचे क्लोज कर जाती है इसके नीचे, तो इसका मतलब अलग होगा, ठीक है। दोनों सिनेरियो को हम लोगों को समझना है। तो जब हमारी कल की कैंडल निफ्टी में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है तो प्लीज बी केयरफुल, ज्यादा टारगेट्स के पीछे मत जाइएगा। अगर आप लोगों को प्रॉफिट दिख रहा है तो एग्जिट करिए, नेक्स्ट डेट पे जाइए, प्रॉफिट देखिए एग्जिट करिए। स्मॉल स्मॉल प्रॉफिट से आप अपनी कैपिटल को थोड़ा बहुत इंक्रीज करिए, क्योंकि ये मार्केट अभी थोड़ी सी वॉलेटाइल हो सकती है जी डी पी के वजह से और जो इंडो चाइना की, जो इंडिया और चाइना के बीच में चल रहा है, तो उस वजह से थोड़ी सी टेंशन रह सकती है। Focused market at the end ऊपर ही जानी है, बेस्ट टाइम है मार्केट को बाय करने का, STOCKS को बाय करने का। देखिए परफेक्ट हमें कभी भी नहीं पता चलेगा कि बॉटम क्या है, तो क्या कर सकते हैं, अच्छे STOCKS पे यहाँ बाय करा, फिर डिप दी तो यहाँ बाय करा, फिर डिप दी तो यहाँ बाय करा। जब रिवर्स करने वाला होगा ना तो रिवर्स के टाइम पे हम लोग और हैवी क्वांटिटीज बाय कर सकते हैं और इवेंचुअली फिर उसे होल्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप सोच के चलोगे मैं एग्जैक्ट बॉटम पे बाय करूंगा तो ये दस में से सिर्फ दो बार आप लोगों को मिलता है, ठीक है। तो हमारी एनालिसिस आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आनी चाहिए, तभी मैं आप लोगों को बहुत ईजी और थोड़ी सी वीडियो लंबी करके बता रहा हूँ कि आप लोगों को अंडरस्टैंडिंग हो। और देखिए अगर आप लोग अब बहुत बढ़िया तरीके से स्टॉक मार्केट पे एक्सपर्ट बनना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं तो मेरी एक एक बात को ध्यान से सुनेगा, ठीक है। मैं बात आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ कि ये पॉइंट्स मैं आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ कि ऐसे होके ऐसे हो जाएगा तो इसका सिनेरियो लगा, क्योंकि जब भी आप लोगों को इन the future दिखे तो आप लोग उस पर इनिशिएट एक्शन ले पाओ या फिर उसको इंटरेक्ट कर पाओ, ठीक है। तो यही हमारी है, हर एक वीडियो पे लर्निंग होगी, उस लर्निंग को आप लोगों को अपने कॉपी पेन या नोट पैड पे लिख लेना है, समझ लेना है, की पॉइंट्स को याद रखना है और वो की पॉइंट्स को हर वीडियो पे आप लोगों को देखना है क्या वो आ रहा है। और डेफिनेटली अगर आप लोग अब सीखना चाहते हैं तो आज से ही हमारी ट्रेनिंग स्टार्ट है। जितना भी मैंने बताया है अपने चार्ट्स पे जाओ और यही ड्रॉ करो, वीडियो को पॉज करके पहले ड्रॉ करो और ड्रॉ करने के बाद जब मेरी वीडियो, जब मैंने एक स्टॉक आपको सिखाया समझाया, उसी को आप अपने आप को समाओ समझाओ, ठीक है। जैसे मैंने आपको अभी TCS के बारे में समझाया, सेम अपना चार्ट जा पे जाओ, वहां पर बनाओ, पॉज करो वीडियो को, उसके बाद अपने आप को समझाओ ये मैंने क्यों देखा। जब अपने आप को एक बार समझा लोगे ना तो वो आपकी दिमाग में वो बात बैठ जाएगी, उसके बाद आप लोगों को अच्छे से समझ में आने लगेगा, ठीक है। तो मैं कुछ ज़्यादा बोल रहा हूँ, तो अब हम लोग सीधा बैंक निफ्टी की तरफ बढ़ते हैं। तो ये कल के लिए थ्री एट्टी के नीचे शॉर्ट है, थ्री हंड्रेड फिफ्टीन तक का अब अपना एक टारगेट लेकर चल सकते हैं, फोर थर्टी का एक स्टॉप लॉस लेकर चल सकते हैं, ठीक है।
बैंक निफ्टी पे आते हैं तो बैंक निफ्टी भी मैं आपको दिखा देता हूँ, या बैंक निफ्टी आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, इस तरीके से आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखिएगा जब मैंने हाईएस्ट को ज्वाइन करा तो मुझे पता चला यहाँ रेजिस्टेंस था, एक शॉर्टफॉल आई, बट आप देखिएगा ये मल्टीपल रेजिस्टेंस था जिसको ब्रेक ही नहीं कर पा रहा था बैंक निफ्टी। हम देख रहे थे जब ये था twenty three thousand two hundred का लेवल जो कि ब्रेक नहीं हो रहा था, और ये मैं आपको रेंज बता देता हूँ इस रेंज की, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड से लेके twenty three thousand two hundred का एक रेंज है जहां पर बैंक निफ्टी आ सकता है, जहां तक आ सकता है, ठीक है, इस रेंज तक आ सकता है, क्योंकि यहाँ पर रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस को ब्रेक करा, बिल्कुल ऊपर जाने लगा, कहीं पर भी यहाँ पर इसने पुल बैक नहीं दिया, रीटेस्ट नहीं दिया, तो हो सकता है कल ये एक बार रीटेस्ट दे दे, कल नहीं तो परसों रीटेस्ट दे दे, उसके बाद एक बाउंस आ जाए, ठीक है। तो मैं अभी भी कह रहा हूँ मार्केट बुलिश है, प्रॉफिट टेकिंग हो रही है, इतनी ज्यादा मूव आई है तो थोड़ा बहुत तो प्रॉफिट लेगी, ठीक है मार्केट। तो हम यहाँ से ही वीडियो को एंड करते हैं। जो भी लेवल्स टारगेट होंगे, एंट्री पॉइंट्स होंगे, आप लोगों को Telegram Channel पर प्रोवाइड हो जाएंगे। होप आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी। अगर आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। और इसी वीडियो को हम लोग एंड करते हैं, मिलते हैं अगले सेशन पे। Signing off.